हलो फ्रेंज इस वीडियो में बात करने वाला हो आप सभी से SSC की आंसर की के बाद कट अब क्या रहा सकता है और किसका कम माक्स है ओ जरूर देखे इस वीडियो को कहने का मतलब है कि क्या बेनीफिट हो सकता है ए वीडियो देखने के बाद आप सभी को अगर मालूम नहीं है तो इस वीडियो को जरूर देखे चलिए आपको एक नोटिफिकेशन दिखाता हूँ जिसमें पूरा डिटेल में आपको समझाऊँगा कि गर्षिस एस एस जी ने जब जारी किया था यहां पे है कि बताया गया है कि अपको सब्सक्षान यहां पे दिये है और आपको सा आंसर दिया है वह भी आपको को देखने को मिला हो अगर आप आप His aansher की डाउनलोड कर चुके ह到 नहीं किये तो एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैं बताया था कि किस तरह डाउनलोड करना आपका आपका अंसर फीपर फिलाल अभी एक वीडियो को बनाया था जिसमें बताया है कि 24 12 से लेकर 6 पीम से लेकर 31 12 21 तक आप यहां पे 100 रुपया पेमेंट करके पर कोसन पर चैलेंज कर सकते हैं चैलेंज का मतलब है कि आपका आंसर किया चुका है आपको लगता है कुछ कोसन में कि मालनी जो दो या तीन कोशन में लगता है या एक कोशन में लगता है कि एक कोशन का आंसर मैंने सही दिया पर SSC के तरफ से गलत है तो आप इस कोशन पर चैलेंज कर सकते हैं क्या आपको चैलेंज करने पर सभी को बेनिफिट मिलेगा सभी को benefit मिलेगा या आप कोई shift benefit मिलेगा मान लिजे आप first shift में 15 तारिक को मान लिजे कि 7 December को आप first shift में exam दिये और आपने एक question पे challenge टाल दिये और question सही में SSC के तरफ से गलत था आपने सही answer दिया पर SSC के तरफ से answer गलत था तो आपको एक number यानि एक number प्लस में जो negative कटा था सही में से ओ भी number आपको देखने को मिल जाएगा क्या आप ही को shift मिलेगा जो objection करेगा उन ही को मिलेगा या सभी को मिलेगा सभी को वैसे मिलेगा जो first shift में आपने दिया December 7 December को तो 7 December में जितने candidate first shift में एक्जाम दिये होंगे उन सभी को benefit मिलेगा 1.25 number increase कर दिये जाएंगे जब आपका final row marks आएगा तब उसमें row marks नॉर्मार्मार्स करने के बाद तो अलगी marks आपको देखने को मिलेगा आने बक में पर मैंने यहाँ पर thumbnail में लिखाता कि cut up क्या रहा सकता अंसर की करने के बाद पर इग्जेक्ट में कोई बता नहीं सकता कि आपका cut up क्या रहा सकता है क्योंकि अभी normalization तो बाकी है अभी तो main खेल बाकी है क्योंकि कुछ candidate होंगे कि 90 करके आए होंगे और उनका marks 60 number बन रहे होंगे कुछ candidate ऐसे होंगे जो 60 करके आए होंगे और उनका काट कुट के 60 बन रहे होंगे तो इन में काफी different हो गया जिसमें normalization पर effect काफी बड़ा पढ़ने वाला इस बार 2021 में तो इह information था I hope कि information आपको सही लगा कम number है तो घबराए नहीं क्योंकि आपको इस बार normalization में काफी benefit देखने को मिलेंगा जो candidate कम से कम गलत किये होंगे उनकी को देखने को मिला होगा और उनका सिप्ट अगर हाड रहा होगा तो तो चलिए नेक्स वीडियो मिलते इससे पहले और बात अगर आपको नॉर्मलाइजेशन किस तरह किया जाता है पूरा डिटेल चाहिए डिटेल वीडियो तो आप कमेंट करके वता सकते हैं चलिए नेक्स वीडियों के दन्दबाद देखने के लिए